Welcome to iStitching. देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सिंपल बेडशीट को fitted Bedsheet बनाना सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो इसके लिए हमें मैट्रेस का कौन सा मेज़रमेंट लेना है और बेडशीट को किस तरह से हमें कट करना आना करना है और कैसे हमें इसे स्टिच करना है वो हम इसमें सीखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैट्रेस की जो विड्थ है वो लेंगे और मैट्रेस की जो लेंथ है वो लेंगे। मेरा गद्दा यहाँ पे छः फीट बाई साढ़े छः फीट का है और यहाँ पे हम मैट्रेस की जो हाइट होती है वो भी हम ले लेंगे, वो मेरा सिक्स इंच आ रहा है। तो सबसे पहले हम पेपर के ऊपर उसकी विड्थ को इस तरह से ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे जो मेरी विड्थ है वो सेवेंटी टू इंच की है मैट्रेस की, और यहाँ पे मैट्रेस की इस तरह से लेंथ ले लेंगे तो वो है सेवेंटी एट इंच यहाँ पे। तो इस तरह से हम रेक्टेंगल बना लेंगे और यहाँ पे जो मैट्रेस की जो डेप्थ है, हाइट है, वो सिक्स इंच है। तो यहाँ पे सब तरफ, चारों तरफ हम सिक्स इंच का इस तरह से उसकी डेप्थ बना लेंगे। ये देखिए सिक्स इंच यहाँ पे और सिक्स इंच यहाँ पे। इस तरह से हम पूरा जो मैट्रेस है हमारा, जो गद्दा है, उसको यहाँ पे हम ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, इस तरह से। अभी हमें बेडशीट कितनी लेनी है वो हम देखते हैं। तो ये जो हमने ड्रॉ किया है उसकी चारों तरफ हम चार इंच से पाँच इंच तक, मैंने यहाँ पे चार इंच लिया है, तो चार इंच सीम अलाउंस छोड़ के एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारी बेडशीट लेनी है हमें, इतना तो कपड़ा हमें चाहिए ही। ठीक है, तो ये देखिए चार इंच की यहाँ पे मैंने सीम अलाउंस छोड़ के चारों तरफ एक लाइन ड्रॉ कर ली है। तो आपको आपके मेज़रमेंट के हिसाब से करना है। तो देखिए हमें बेडशीट कितनी लेनी है, तो ये देखिए four plus six plus seventy two plus six plus four inch. ठीक है, तो देखिए हमारा आया है नाइन्टी टू इंच की विड्थ लेनी है बेडशीट की, और जो बेडशीट की लेंथ है वो कितनी लेनी है, four plus six plus seventy eight plus six plus four inch. ठीक है, इस तरह से तो वो आएगा नाइन्टी एट इंच। ठीक है, तो ninety two inch by ninety eight inch की हमें बेडशीट लेनी है, मतलब कपड़ा आपको इतना लेना पड़ेगा तभी आप इस तरह से fitted Bedsheet बना सकते हो। इससे ज़्यादा हो गया तो चलेगा, लेकिन इससे कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए इस तरह से जो हमारा जो स्क्वायर बन रहा है टेन इंच का, सिक्स इंच डेप्थ और फोर इंच की सीम अलाउंस, ये दोनों मिलाएंगे तो टेन इंच हो जाएगा। तो ये जो टेन इंच है उसमें से हम zero point seventy five inch हम माइनस करेंगे सीम अलाउंस का, तो देखिए आया nine point two five inch. तो ये हमें बेडशीट में से कट कर लेना है। ठीक है, तो कैसे करना है, देखिए इस तरह से बेडशीट को पहले फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे जो देखिए चार कॉर्नर्स हमारे बन रहे हैं, यहाँ पे देखिए इस तरह से पहले टेन इंच का मैं मार्किंग दिखाती हूँ आपको।
और फिर हम 0.75 इंच का सीम अलाउंस छोड़ लेंगे। तो जो बाकी का जो बचेगा उसे हमें बेडशीट में से कट कर लेना है, ठीक है। देखिए इस तरह से हम कट कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए मैंने बेडशीट को इस तरह से फोल्ड कर लिया है, पहले इस तरफ से लंबाई में, फिर इस तरफ से विड्थ में। तो देखिए ये जो कॉर्नर्स है वो हमारे इस साइड पे है, ठीक है। देखिए इस यहाँ पे मेरे चार कॉर्नर्स है बेडशीट के। और फिर यहाँ पे 9.25 इंच का मैं पूरा स्क्वायर बनाऊंगी। मेरी जो बेडशीट की विड्थ और चौड़ाई है वो मैंने 92 बाई 98 इंच की ली है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इस तरह से इसे कट कर लूँगी। तो मेरे चार कॉर्नर्स इस तरह से कट हो जाएंगे बेडशीट के। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को इस तरह से देखिए राइट साइड बाहर की साइड पे रखेंगे, हम कवर सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे पहले इस तरह हम फोल्ड करेंगे और राइट साइड के ऊपर स्टिच करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे इस तरह से करेंगे और जो हमने सीम अलाउंस छोड़ी है 0.75 उसका आधा हम अभी यहाँ पे सीम अलाउंस में ले लेंगे, ठीक है। तो हम बैक टेक करके स्टार्ट करेंगे और बैक टेक करके हम इसे एंड कर लेंगे। और जो एक्स्ट्रा है सीम अलाउंस वो थोड़ा सा रख के हम कट कर लेंगे। अब हम इसे इनसाइड आउट टर्न कर लेंगे इस तरह से। तो देखिए अभी रॉन्ग साइड हमारी आ गई है बाहर की साइड पे यहाँ पे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, और एक स्टिच करनी है। जो सीम अलाउंस हमने ली थी उसकी जो बाकी सीम अलाउंस है उसे हम यहाँ पे ले लेंगे इस तरह से, ठीक है। बैक टेक करके स्टार्ट करेंगे और बैक टेक करके एंड करेंगे। तो जो हमारी 0.75 सीम अलाउंस थी वो हमने यहाँ पे कवर कर ली है, ठीक है। तो देखिए हमारा इस तरह से देखिए कॉर्नर रेडी हो गया है। यहाँ पे हम प्रेस कर लेंगे एक बार और इसी तरह से देखिए मैंने चारों कॉर्नर्स रेडी कर ली है बेडशीट के, ठीक है। अभी देखिए मैंने 0.5 इंच का, आधा इंच का मैंने इलास्टिक लिया है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसे इस तरह से एक फोल्ड और फिर इस तरह से दूसरा फोल्ड करेंगे यहाँ पे। तो इसमें हमारा इलास्टिक आ जाना चाहिए, इस तरह से हमें इसे फोल्ड करना है, ठीक है। और यहाँ पे बीच में 2 इंच का हम गैप रखेंगे और पूरे बेडशीट को इस तरह से कॉर्नर जो है उसका वहाँ पे हमें स्टिच कर लेना है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरह से हमें फोल्ड करके पूरे राउंड में हमें स्टिच करना है, ठीक है। और दूसरी साइड पे इस तरह से पूरा स्टिच करके आएंगे और बीच में हम देखिए 2 इंच का गैप रखेंगे यहाँ पे इस तरह से, जिससे हम आसानी से इलास्टिक को डाल सकें। देखिए यहाँ पे मैंने ओपनिंग रखा है, वहाँ पे एक सेफ्टी पिन लगा रही हूँ और जितना भी हमने स्टिच किया उसको मैं मेज़रमेंट कर रही हूँ पूरा राउंड को, तो हमें इलास्टिक कितना लेना है वो हमें समझ में आए। तो मैं पूरे को मेज़र कर लूँगी।
तो मेरा 300 इंच का पूरा राउंड आ रहा है तो मैं उसका आधा मतलब 150 इंच का इलास्टिक कट कर रही हूँ। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि पहले आप बेडशीट के ऊपर भी इसे रख के देख सकते हैं। तो मैं अभी इलास्टिक को कट नहीं करूँगी, वहाँ पे मैं एक सेफ्टी पिन लगा दूँगी, बाद में कट करेंगे। तो देखिए अभी यहाँ से इलास्टिक को इंसर्ट करेंगे और दूसरी साइड से देखिए इलास्टिक इस तरह से निकालेंगे और एक बार हम बेडशीट को मैट्रेस पे बिछाने के बाद ही इसे कट करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से मैं दोनों इलास्टिक को यहाँ पे इस तरह से स्टिच कर लूँगी तो हमारा इलास्टिक जॉइंट हो जाएगा। और फिर देखिए इस तरह से वापस इसे यहाँ से हमने जो ओपनिंग रखा था उसे हमें क्लोज कर लेना है। तो देखिए हमारी fitted Bedsheet रेडी हो गई है। देखिए इस तरह से, देखिए मैंने इसको इस तरह से बिछा लिया है, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से एक भी क्रीज यहाँ पे नहीं आ रही है। और आपको सिर्फ जब भी आप बैठो उसको थोड़ा सा आप खींच लोगे तो वो अपने आप जैसी है वैसी हो जाएगी। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और आप नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए thank you for watching, keep watching.